सत्स्रियकाल गुरुजी ते साथ संगजी आज असी तीजी अश्पदी ते अर्थ समझन दी एक कोशिश करांगे और एहे हुकम प्रमात्मादा दिता है बहुत बहुत चुक्राना गुरुजी महाराज ता संगजी बानी अगाद बोद है एदा कोई अंत नहीं ते इस मनुख जीवन वेच जिन्नी मर्जी कोशिश कर लिए बिना गल्तियां तो ते संपून अर्थ कोई नहीं जान सकता इसलिए कोशिश प्रमात्मा नुवी कबूल होए ते साथ संगजी नुवी एसदा रास मिले एही अर्दावास है प्रमात्मा तो कि ओ बलबुदी बक्षन आओ अ पां इसदे अर्थ सर्वन करिये पीजी अश्पदी दास्तिया कि सब साधना तो नाम स्रेश्ट है होर साधना दियां कमियां तरशा के नाम तारंदी प्रेरना किती गई है नौखन प्रिथमी फिरे चिर जीवे उदास तपी सर्थीवे अगन माहे होमत प्रान कनिक अस्वहेवर पूमदान नियौली करम करे बहुद आसन जैन मारग संजम अचसाधन निमक निमक कर सरीर कटावे तोंबी हों में मैल न जावे हर को नाम समसर कुछ नाही नानक गुर जे कोई नौखंडा वाली सारी प्रिथवी फिरे ते बहुत चिर तक्वी जीवे फिर बढ़ा उदास ते वड़ा पापी हो जाए अगनी विच अपने प्राणा तकनू भी होम करे सोना कडे कोतल कोडे दे प्रिथवी दान करे नियौली करम करे बहुत आसन हन योग भी जैन संते कररे संजमते आते अखे साधन करके रता रता करकी शरीर कटा दवो तद भी हॉमेदी मैल नहीं जान दी हॉमेदी मैल गवांड ली हरी दे नाम दे तुल कुछ भी नहीं गुरू साब केंदे हन हे मेरे मन तु सोच के देख की हरी नाम दी मैमा सब साधना तो उच्ची है जिस नाल मन शुधुन्दा है इस नाम नाल वड़े वड़े पापी मुक्त हो गए हन मन कामना तीरते चुटे गरब गुमान न मन ते हुटे सोच करे दे नसर रात मन की मैल न तन ते जात इस देही को बहुत साधना करे मन ते कभू न बिख्या तरे जल तो वे बहुत दे अनीत सुध कहां होई काची पीत मन हर के नाम की महिमा उच नानक नाम उधरे पतित पहु मुच पामे मन दे चाहे हुए तीरत उते जाके को ये पावना रखे कि मैं उत्थे अपनी दे त्याग दवांगा ते ऐसा करन नाल अहंकार ते अभिमान मन विच्चों नहीं गया ता उस तीरत उते जाके वी शरीर दी शुद्धी इस नान आदिक करके रात दिन भी करेगा ता वी मन ते तंदी मैल दूर नहीं हुंदी शुद्धी आदितों छुट्पा में उत्थे इस दे नाल कि निया ही साधनावा करे ते विश्वाश पावना कदे भी नहीं आवेगी पला जे कोई कच्ची कान नो जाल नाल पहत तोवे ता कोई शुद्ध हो चल लिया हो इस तरह इसी तरह नाशमान शरीर है ओ कच्ची कंद भंगू कच्ची मिट्धी ता बढ़या है ओहो एही सब अडंबरा नाल शुद्ध नहीं होएगा हे मेरे मन गुरु साब कहन दे है के तू हरी नाम दे नाल अपने आपनों शुद्ध कर सब तो उच्ची महमा हरी दे नाम दी है ते नाम नाल वड़े वड़े पापी भी मुक्त हो गए हन बहुत से आनब चमका पौबया पे अनिक चतन कर त्रिशना त्रापे पेक अनिक अगनी नहीं बुझे कोट उपाव दरगे नहीं सिजे छूटस नाहीं उप पयाल मौबया पे माया जाल अवर कर तूत सगली जम डाने गोबिन पजन बिन तिल नहीं माने हर का नाम जपत जाए नानक बोले सहज सुबाए परमात्मा दासरे हैं कि अत दी चतुराई करन नाल जम दा पाव वद्दा है काटता नहीं पाव दिमागी समझ दी तीखनता नाल मौत दा डर दूर नहीं हुंदा सगो वद्दा है अनेक जतना नाल त्रिशना दी शांती नहीं हुंदी जो मूल है मौत पैदा जिने सियानप है तिमेही है मन बहते पेखां करके भी त्रिशना अग नहीं बुझ दी खोर करोड़ा उपाय करके भी जीव दरगा विच प्रवान नहीं हुंदा अकाश विच उट गया जहां पताल विच उत्तर गया भी जीव नो छुटकारा नहीं मिल क्यूंकि इस जीव दे मन नो मू लगया हुया है जो माया दे जाल विच उट्टन नहीं दिन्दा खोर सारियां करतूता नो वी जम क्रियावा नाल पजान दी कोशिश करदा है पर गुरु साब केंदे हन कि गोबिन दे पजन बिना एक तिल भी नहीं एडर मान्दा हरीदे नाम जब्दियां सब दुखदूर हो जानदा है इसलिए सानुचहिदा है कि असी सहत सुबा ही प्रमेश्वर्दा नाम लेंदे रहिये चार पदारत जे को मांगे साथ जना की सेवा लागे जे को अपना दुख मिटावे हर हर नाम रिद सदत गावे जे को अपनी सोबा लोरे साथ संग ए हों में छोडे जे को जनम मरंते डरे साथ जना की सरनी पडे जिस जन को प्रब्दरस प्यासा नानक ताके बल बल जासा जे कोई चार ही पदारत दी मंग करके साज जिनादी सेवा विच लगे जे कोई अपना दुख मिटाना चौन्दा है हरी दा नाम रिदे विच गावे ताही है हो सकता है जे कोई अपनी सोबा दा लोडवंध है ता सादा दे संग विच जाके इस हौमे नो छड़े जे कोई जनम मरं तो डरता है ताउ सादू पुर्खां दी शर्णी जाके पवे पर जिस पुर्ख नो प्रभू दे दर्शन दी प्यास लग गई है गुरू साब फर्माँदे हन कि उस दे में बलेहार बलेहार जानदा है पावे है कि जे कोई सोबा दुख दूर ता चार पदारत मौद दा पै इना लई ना पर केबल वाहिगुरू दा प्रेमी होके सिम्रन करे उस तो नानक सद के जान दे हन अर्थात एक ही निश्काम सिम्रन बहुत उची वस्तु है क्यूंकि उस नाल सद गती प्राप्त हुंदी है जो सब तो उत्तम प्राप्ती है सगल पुर्ख में पुर्ख परदान साथ संग जाका मिटे अभिमान आपस को जो जाने नीचा सो गनिये सपते उच्छा जाका मन होई सगल की रीना हर हर नाम तिन कट कट चीना मन अपने ते बुरा मिटाना पेखे सगल स्रिष्ट साजना सूख दूख जनसम द्रिष्टेता नानक पाप पुन नहीं लेपा गुरु माराज कहने हैं सारे पुर्खा विच्छों ओ पुर्ख परदान है स्रेष्ट है जिस्ता की सत्संग द्वारा अभिमान या हम में दूर हो गई होवे जो अपने आपनों नीच जानदा है उस पुर्खनों सब तो उच्चा गिनीदा है जिस्ता मन सब दी तूड हो गया है ता जानों के उसने हर हिर्दे विच हरी नुही ते हरी दे नामदा ही निवास रख लिया है वेख लिया है हाँ उसने अपने मन तो परायदा बुरा मिटा दिता है ते उस सारी स्रिष्टी नुँ अपना सजण देखता है पर मेश्वर दा ऐसा दास सुख दुखनों एक तुल कारके पाव एको जिहा वेखदा है गुरु साब के अंदेहन उसनों पाप पुन्दा लेप नहीं लगदा रेंद अर्थ है तूड मिटी निर्तन को तन तेरो नाव निथावे को नाव तेरा थाउ निमाने को प्रब तेरो मान सगल कटा को देवो दान करन करावन हार स्वामी सगल कटा के अंतर जामी अपनी गतमित जानों आप आपन संग आप प्रबराते तुमरी उस्तत तुमते होए ना नक अवर न जानस कोए अर्दास कर देहां कि हे प्रबु तान तो हीने पुर्ख नू तेरा नाम ही तान है निथा में नू तेरा नाम ही थाओं है तेरा नाम ही है प्रबु निमाने नू मान दिन्दा है केवल निर्तन निथा में निमाने नू ही नहीं सगों सारे जीवा नू आप ही दान दे रहे हन करन करावन हार आप ही हो स्वामी ते सब कट दे अंदर दी जानन वाले हो पर अपनी गत में तो तुसी आप ही जान दे हो अपने आप नाल हो प्रभू तुसी आप ही रच रहे प्रेम कर रहे हो तो अड़ी उस्तत तो अटो ही हो सकती है केंदे हन कि गुरु नानक तो अड़ी संपूर्ण उस्तत कोई होर नहीं जानदा ये थे गुरु अर्जन देव जी महराज कह रहे हन कि तो अड़ी उस्तत से आप ही जानदे हो सरब तरम में स्रेश तरम हर को नाम जब निर्मल करम सगल क्रिया में उत्तम किर्या साथ संग दुर्मत मल हिर्या सगल उत्तम में उत्तम पला हर का नाम जपो जी सदा सगल बाणी में उत्तम बाणी हर को जस सुन रसन बखानी सगल थान ते हो उत्तम थान नानक जैकट वसे हर नाम एजीव सबना तर्मा विच्छों स्रेश्ट तर्म ते सबना कर्मा विच्छों स्रेश्ट कर्म हरीदा नाम जपना है सब क्रियावां विच्चों उत्तम क्रिया ए है कि साज संगत्दे संग नाल अपनी मैल दूर कीती जावे पाव मतनू पापां तो पवित्र करके हे जीव सब उद्मा विच हे उद्धम पला है कि हर दा नाम हमेशा सा देहरदे विच चल्दा रहे पावसी प्रमात्मा दा नाम जबते रहे सब बाणी विच्चों उद्म बाणी अमर करनवाली बाणी ओ है जिस नाल जीव हरीदा जस सुने ते आप भी जीव नाल वर्नन करे सब अस्थाना विच्चों ओ हिर्दे रूपी थाओं उत्तम है जिस हिर्दे रूपी थाओं विच्च के हरीदा नाम बसता है गुरू अर्जिन देव जी एक दासरे हैं कुछ शब्दावली दी चर्चा करके होर कुड़े अर्थ समझन दी कोशिश करांगे काट शासर तो अर्थ है छे शासर रतना दा अर्थ है के ओ सबकीमती पदार्थ जो सानू हमे विच पौंदे हन हैवर बहुत वदिया कोड़े आंदी नसल नो क्या गया है नियौली एक ऐसी क्रिया है जिसना लसी आंदरा नो फेर के साफ करीदा है गती दा अर्थ मुक्ती है अनीत दा मतलब है जो सदा ना रहे जो नाश्वान है नहीं सिजे दा अर्थ है कदे वियो सरे नहीं चड़दा काम्याब नहीं हुन्दा पाव उनु दर्गा विच परवानगी नहीं मिल दी डाने दा अर्थ है सजा देना या डंड लोना चिरे चार पदार्थां दा जिकर होया है ओहन तर्म अर्थ काम ते मुक्ती गती दा अर्थ है ग्यान प्राप्ति दी पहुंच एथे गुरु साब संबोधन करके कह रहे हैं कि अपने वजूद दी हालत दा ग्यान है तुसी किस प्रकार दे हूँ ते तुसी थोड़ी पहुंच कितों तक दी है एहे इस अश्पती विच गती दी परतों कीती गई है मित मतलब मिंती या विस्थार हद या मर्यादा अमरित पानी अमर करन वाली परमेश्वर दी या श्रूपी पानी अमर है ते ओह अमर कर दी है झाल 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 झाल